बनाइब आगे अब फटनेया को सिर्फेस है ऑगे हम लोग करते हैं इलेक्रील्ट केंड़क्टिंग सर्फेस नियागी है चार्ज कंड़क्टिंग सर्फेस यह बहुत बहुत पतला भी नहीं है यह एकिकुटेंशल कंड़क्टर है पतला है और हमें अलीक्री फिल्ड किस सु कि याद रखिएगा इसका थिक्मस काम है लेकिन उतना भी कम नहीं है तो हमें अध्य फिल्ड एड़िस कोईट लिगाला है इस पॉइंट पर इस प्रेमें लेक्टिक निकालना है एलेक्टिक लग्स का यूज करेंगे वह तरहां करेंगे एफ अपर और यहां पे वह से टोटल सर्फिस एरिया एस दिया हुआ है तब इस तरह काना ही बन रहा है सिग्मा इस इकल टू क्यू आएस दिया हुआ है और आपको पता होना चाहिए जो इससे पहले हमने डिराइब किया है कि एलेक्रिक फिल्ड इंसाइड दे कंडॉक्टर इस इपल टू जीरो है इसके व हम निकालेंगे इंटू डेल्टा एस और यह जो है टोटल चार्ज इंक्लोज डिवार्ट राइक के ताइम अप्स नोट हम लिखेंगे तो टोटल चार्ज कितना यह गौसन से लिंडर अपने अंदर सहां के रख़ा हुआ हुआ है इस इस इसको आप लोग समझेगा और थी इंप्लेंसी चार्ज का अलग होता था सिग्मा वाई टू एक्स नोट आता था ठीक है इस इस फॉर डिजर में सबस्के हैं देखें यहां पर कि अगर यह कंटकर है और पी पॉइंट पर हमें अलेक्टिक फिल निकालना है और अच्छे हम इस पाइंट को समझेंगे कि हमें कि इसली करना आ है तो eight violuar इंट होता है इसाज के वज़ासे कितना होना चाहिए कि अन्दर में क्या है चार्ज सब्सक्राइब और पाडिक अगि ज् 긁ब के order कितना है अं都 कैम में के आता ह। सिग्मा लेनियनोंद यहां पर प्यक्राइब इसके वज़ासारक शेमा फारा किधर अगर हम यहां पर शिक्माव वाई ट्ൌ एपिसनोंट लिखेंगे इसल helt día हो गता है तो यह मतलब यहां भी चार्च कुछ इसके इतना है क्यों है इस और क्यों फ़ेटर को रच्छ यहां यहां पर देखिया अंदर में इसके बज़ हरा रहा है इसके बज़स इढरा है नेट अलेक्टिक फिल्ट इतना आ रहा है इस सब्सक्रायस तो इन पर ईनल यह को इस 8 इंज सह रहा है 500 नल इसके चर्ड शहक के दीजर है है उसके आसपास एलेक्ट्रिक फिल्ड अगर निपाल नी है तो हमें यह फर्मॉला याद रखना होगा सिग्मावाइ के काइं एस नोट आ जाएगा वियर के इस डायक्रिक कॉंस्टेंट अपड़ इस मीडियम जो मेटल के बाहर का मीडियम है और हुने अच्छे से बताया आ है ठीक है तो यह जाना आप समझ में आगे आपको तो मैं कोस्टन दे रहा हूं आप लोग समझिएगा कोस्टन क्या है सिग्मा इस इपल टू टू कुलंब पर मीटर स्क्वाइर और एक्स्ट्रिक फिल्ड निकालना है इसके आज पास के रिजन में कैसे हम एलेक्ट्रिक फ अब यह जितना आएगा उतना आएगा उतना आएगा तो four इंटू three twelve इंटू two twenty four इंटू nine जितना होगा वह आप लिख सकते हो न्यूटन पर कुलंब अंसर आपका आजाओ कोई दिक्कत नहीं ठीक है next question मैं सी बिसिस पर आपको कुस्टन दिराऊं मान लोग की electric field at the conductor के पास की रिजन में दिया हुआ है तो उसका sigma कितना है सर्फेस चार्ट डिस्थिमिशन की वैल्यू कितनी है यह हमें find करके बताए जिए इसको find करना काफी आसान है सिग्मा की वैल्यू जो है वो कितना होगा एलेक्ट्रिक फिल्ट इन्टौ एप्सनौट की वैल्यू के बरावर हो जाएगा और f not का जितना value है वो आप लिख लो काम बन जाएगा इस तरह से आप लोग calculation करोगे तो काफी आसान हो जाएगा यहाँ पे लिखो 4 pi नीचे में लिखो हो जया 4 pi तो 1 upon 4 pi नीचे इतना तो 4 pi से multiply हो जाएगा तो काम बन जाएगा सिग्मा की जितनी होगी वो आप लिख सकते हो कोई दिक्कत नहीं है इस तरह से कोश्चा हम लोग समझ गए तो box theorem का use हमने अच्छे से किया और देखा कि कैसे electric film आसानी से निकल रहा है कैसे electric flux निकल रहा है कैस काफी आसानी से हम लोग इन सारे problems को समझ सकते हैं अगर यहां box theorem नहीं लगाते तो काफी problem हो सकता था ठीक है यह box ताहब को धनिवाद देना चाहेंगे उन्होंना ऐसा theorem बताया इसके हिसाब से हम लोग पढ़ रहा हैं काफी आसानी से समझ में आ रहा है है कि अब जोते हैं हम लोग फाइंट करेंगे देखते हैं और करते हैं को सब्सक्राइब करते हैं को सब्सक्राइब करें यहां पर कि कितरे सारे points हमने दे रहते हैं पी 3, P4, P5 आप इस configuration को आप देखो तो आपको पता चल रहा है गाए पी 3 एक conductor के अंदर का पॉइंट है पी 5 इस ऑसो इंसाइड ए conductor इन दोनों पॉइंट पे electric field की value कि इदनी होनी चाहिए इन दोनों पॉइंट पे electric field की value 0 होनी चाहिए कूंकि inside the conductor है ठीक है समझते हैं कैसी इस situation में कैसे आ रहा है तो पॉजिटिव चाहिए इस पॉइंट पे इधर electric field होगा निगेटिव के बज़ए से इधर होगा नेट electric field 0 यहां पर इसके बज़ए से यहां पर इस पॉइंट पर देखिए इस निगेटिव के बज़ए से इधर और पॉजिटिव के बज़ए से इधर नेट एलेक्टिव फिल इसका माइनस सिग्मा है और बीच में जो एलेक्रिक फिल्ड है उस वह हमें उसे भी हमें तो हमैं फाइंट करना है जो में इसकों सो करोते है ना तो सिग्मा टो हमैं फाइंट कर लिया व спросO P सिग्मा अपॉन टू एफ नॉट है ना या इस इपल टू जीरो पी थी फाइफ दोनों जगर पे एलेक्ट्रिफिल क्या हो रहा है जीरो हो रहा है पी फॉर के हमें फाइंड करना है आगे चलते हैं यहां देखिए पी सिक्स इंसाइड दे कंड़क्टर है एलेक्ट्रिफिल इस इन पीन कगया जाते हैं तो लूट उसी डिरेक्टिशन जाएगा निगेटिव चार्ञटिव चार्ण है तो एक नगेटिव चार्ज आपने दरफ कर रहा है तो कितना होगा तो अपने ज़गेटिव और तो एप्सनोट आजाएगा तो एक्वल टू टू अप्सनोट की वैल्यू आ रहे हैं आप लोग इस चीज को भी देख सकते हैं कोई दिकर नहीं है इस जगह पे कितनी वैल्यू आ रहे हैं सिविलरले पी सेवन पे भी आप उतना ही देखोंगे है ना पीएट पे उतना ही पे इतना ही वैल्यू आप लोग देखेंगे कोई दिकर नहीं है अब के यह हो गया आए बाद आगे चलते हैं तो समझ यह कि एलेक्ट्रिक फिल्ल ग्रेज वाले डिक्रीज अता सर्फेस है माल नहीं करता है इस सर्फेस के अंदर है लेकिन सरफेस के कीतना वे लिवारा है सिग्मा आको कोने फ्सनोट और जाते हैं वैसे सो एक्ट्रीक क्या होता है जीरो होते चले जाता है कि इस बात को अच्छे से समझेगा कि इस कंसेप्ट को आप लोग समझेगा फिर हम लोग बढ़ेंगे एलेक्रिक पोटेंशल इनर्जी इससे पहले हम लोग रचुके हैं काफी आसान था समझना उसको अब इसके लोग बढ़ेंगे अलेक्रिक पोटेंशल इनर्जी इसको बिर्फाइन करते हैं चेंजिन इने बिवम अभभी अडातोlles कोई है टापते हैं वह सब्सक्राइब कर वह नहीं कर पाते हैं कि Zoo एट hometown लिपांज़ ट्वह कोटन्स अड़ीग आंगे वह कॉते शोचेंट को सुस्षिस अप्धरिक और हो रिव्यान एक वास फिर liability को में था काया हुद अच इन तो आप इस इस को समझो कि थर्मोडानमिकर टोटल ही इमें टुए सिस्टम पी यूस्टू इंटरा इनर्जी प्लस वार्ट दन ऑन दा सिस्टम और बाइद सिस्टम जो कुछ भी है तो इस तरह से हम लोग थर्मोडानमिकर पढ़ते हैं टोटल ही इपल टू यूस्टू इस तरह समझेंगे अच्छे समझते हैं कि क्या होता है एलेक्रिक पोटेंशाल नर्जी एलेक्रिक पोटेंशाल नर्जी एक पॉइंट हम लोग बता सकते हैं लेकिन डिफाइन कैसे कर सकते हैं तो डिफाइन करेंगे चेंज इन ग्रेमिटस नर्पोटेंशाल सॉरी चेंज इन एलेक्रिक पोटेंशाल नर्जी सॉ कि चेंज इन एलेक्रिक पोटेंसल एनर्जी हम उसको डिफाइंड कर सकते हैं डिफाइंड किया था निगेटिव वर्ग डन बाई एलेक्रिक पोसिस तो यहां पे टिफ्लेस किया रहा है पहले रवन सप्रेशन पर हमने किया है और क्यों को हमने इस्वन को हमने फिक्स रखा कि वन को अने क्या रखाया है यहांपर फिक्स करके रखा हुए है कि इसी ही एक वार्ट डन उन्क्यू तू क्यूव इस इक वर्ट इसका हम ने फिक्स कर रखा है दूसरे को भूर है दूसरे को रूप करवा रहे हैं तो एक्सटरनल एजेंट के द्वारा जो वर्क हो रहा है वह वह इतना कम इतना होगा जितना इनके बीच में अलेक्टिल फोर्स होगा वी दूसरे इनर्जी को इनवालव नहीं करना है किसी तरह के इनर्जी को इन्वालव नहीं dim You जिस तरह से हमने change in gravitational potential energy को define किया था तो इस case में थोड़ा सा small displacement करेंगे small displacement करने के बाद ये होगा कि जो work done by external agent है that will be equal to work that will be equal to work done by the electric forces जो electric forces के energy के जो work होगा वो electric force के बाड़ा उनों के बड़ाबर होगा accelerating नहीं होगा force भी इतना जदा होगा external force जो electric force के equal होगा equal होगा ज्यादा नहीं होगा ज्यादा होगा इसलेट हो जाएगा कम होगा तो movie नहीं करेंगा ज्यादा होगा ज्यादा होगा तो movie नहीं करेंगा इसके वज़से equal रखेंगे और धीरे-धीरे-धीरे slowly move करवाते जाएंगे इसको इंटेट करेंगे एक लिए वक्राइब श रखा एंगे एंडेट करेंगे किवण डायख और इसको इंटिकरट करेंगे माइनस वन भाई आऊ यह लिखेंगे कितना के लिए यह आए इस केस में हम लोग समझेंगे इतना हमारा वर्क डन हो रहा है अब चेंगे अलेक्टिक पोटेंशल अनरजी अगर हम फाइंड करना चाह रहे हैं करना चाह रहे हैं यू आर्टो माइनस यू आर्वन दैट इस इक्वल टू निगेटीव परक डन तो निगेटीव परक डन जो होगा उसके निगेटीव डाल देंगे तो इस सिच्वेशन को हमने समझ लिया कि कभी भी कि इलेक्रिक फोटेंशल नर्जी को डिफाइन नहीं किया जाता है चेंज इन ऐस सभशा को ड़िफाइन किया जाता है चलिए एक बात इतनी समलजेब आई बूसरी बात दूसरी बात इसमें ये है कि हमें इसको जर्रोंप्वाइंट किसी संडाल पॉइंट पर कोटेंशल इसके लिए हम एक situation find करेंगे, एक situation है, condition हम डालते हैं, कि R1 is equal to infinity, मतलब मालो कि R1 is equal to infinity पे है, R1 is infinity, R1 बहुत दूर है, बहुत जदा है, तो R1 बहुत जदा है, तो R1 बहुत जदा होने के बज़े से, उस situation में, जो energy आता है, उस configuration में, energy जो आ रहा है, उसको हमने assume कर रखा है, कि energy, electric potential energy is equal to 0 at infinite separation, infinite separation पे यह is equal to क्या रहा है, 0 आ रहा है, इसको हम लोग आसानी से समझ सकते हैं, तो यह बला पाट जो आ रहा है, अगर हम इसको ऐसा लिखें, तो UR2, UR2 के बतलब, UR2 का मतलब यह आ रहा है, और UR1 का मतलब यह होगा, इसको multiply करेंगे हम लोग, Q1 into Q2 by 4 pi epsilon, हमने इसे multiply किया, यह R2 है, UR2 है, और यह क्या है, यह है, UR1, ठीक है, हमने इसी को difference किया, अंतर बताया, इसी अंतर को negative को problem बोलते हैं, तो R1 is equal to क्या है, R1 is equal to infinite, हमने एजुन कर रखा है, और R2 को को रहा है, तो यह R1 is equal to infinity, that is equal to 0, और UR, that is equal to कितना है, कि 1 into Q2, 4 pi epsilon, R2 is equal to R, यह हम आराम से find कर सकते हैं, potential energy, एक particular configuration पे हम find कर सकते हैं, particular position पे हम easy way में find कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन define क्या होता है, define changing, electric energy find route, define होता है, तो इस तरह से हम लोग पढ़ेंगे, जानेंगे, कोई दिकत नहीं है, है ना, चलिए, एक question मैं आपको दे रहा हूँ, SC बढ़ना का question है, question को लिखेंगे, एक equilateral triangle, एक equilateral triangle के पास, उन्हें तीन charge को place कर रखा है, तीनो charge की value 10 microphone भी है, यह 60 degree, और यह भी 60 degree, तो तीसरा भी 60 degree होगा, लिखने की ज़र्द नहीं है, तीन vertices पे रखे हुए है, और इन सब का separation जो है, वो 10 cm, 10 cm, चलिए, यह 10 cm है, तो find करना है, find work done by a person in pulling apart to infinite separation, work done to move to infinite separation, पहला चीज़े हम लोग यह find करेंगे, कि infinite separation के ले जाने में, work done कितना होगा, कितना work done करना पड़ेगा, है ना, तो work done जो होगा, यहां पे इस formula को लगाएंगे, इसका negative आजाएगा, इस configuration का, पहले आप यह समझो, कि, electric potential energy कितनी होगी, मैंने इस यहां से बढ़ा था, आको काफी important होगे इस important point को रख लो, समझ लो, तो आप लिख सकते हो, तो यहां कितने पर यहां है, तो जो चार्ज पार्टिक्ल के बारे हमने एक बारे में लिखा, अगर तीन चार्ज पार्टिकल आएंगे तो क्या करोगे, तो क्या करोगे तेन चाल्स पार्टील आंगे तो क्या होगा आप देख वो दो NET कि इस इस लिए थी सो लुकाले कि इसक अधिक और जरुआ निकाले के क्योंच सब्सक्राइब दिवाइडर वाई कितनी होती है ना इंटेंटेंटेंट पावर नाइन और इस पाद आर की वैलू कितनी है 10 सेंटीमिटर 10 तो मीटर को हम दो उपर लेकर जाएंगे तो डिवाइडर वाई कर दते हैं 100 यह कट गया तो कितना हो जा रहा है यह हमारा पोटेंशल एनर्जी निक अगरेटिम पर देंगे तो यह व्रक डन आ जाएगा अंसर आगां से निकाल सकते हैं कोई दिकत नहीं है चार्ज का वेलू जितना है आप लिख सकते हो तो चार्ज की वेलू कितनी है वैँ अब देखो कि अंसर कितना आ रहा है अंसर को मैक्स करेंगे यह आ रहा है 27 जूल क कितना आ रहा है यह आ रहा है 27 जूल है यह जो इनर्जी आ रही है वो 27 जूल आ रहा है और वर्क डंज जो होगा उसका निगेटिव आ जा रहा है इस बात को आप लोग याद रखिये रहा है ठीक है काफी इजी है समझना है ना ओके चलिए आगे चलते हैं हम लोग कितना है